कितारना दाम किसे आगे एक किलमेटर उपर इक चेका है बहरव को कि न मंदिर पर जाने ही कोशिश करते हैं देखते हैं Washington जाया चाहे है और आपको आगे है राखे जही से तक आता हूं कि यह आप सामने अब लेकिन स्टीब बहुत है तो चलते हैं और आपको भी दिखाते हैं यह है रास्ता उपर जाने के लिए इसे पहरा मंदिर जाते है रास्ता शायदे किलो मेंटर के असपास होगा और यह पीछे आप मेरे देख रहे हैं के दारना धामंदिर और उसका सारा परिसर मिल्कुन मंद अजय के बीच में अच्छी बात है कि अबीच नोफ आने कोई जो रास्ता है वह पूरा साफ है थोड़ा थोड़ा पैच आएगा आराम से निकालते जाएंगे और आपको भी वहरो मंदिर के दर्शंग कराते हैं चलिए यह साथ यह देखिए क्या अधिबुत में जा रहे ह इन मिशार का परवतों के और इनके बीच में हम चलते जा रहे हैं थोड़ी थोड़ी स्नुवाएं बीच में बसकोशिश करें अराम से चलें जल्टी कोई नहीं है कि यह देखिए कि भैर उफ मंदिर कि उपर से तो नुक लगता है बहुत कि अद्बुत में जार आएगा नीचे के पूरे दाम का तो चलते हैं यह देखिए अभी मेरे सामने रोतिन लोग करके थे शलिप अराम से चलें यह देखिए नीचे बस अराम से चलते जाएं पैर तेजी क्यों करने और दर्शन करने जा रहे हैं अराम से जाएंगे अराम से चड़ेंगे और अराम से दरहेंगे यह देखिए यह लोग भी आ रहे हैं और विशाल काई पाहड अद्बुत नजारा करें रास्ते के उपर से ब्लाइस ने के सकते हैं इसक उपर चलेंगे तो पका फिस लेंगे बिल्कुल भ्लाइस तो बरफ जाना सही रहता है यह देखिए बलाइक आज वोङगर गृष तो नीचे से नहीं हाट कि उपर सै बरस आई बड़व सांफ्ट है पा पाने पीगलत जाता है और जम तरता साथ साथ तो वह एक कांच सा बन जाता है उसकारण उसको पर चटना मुश्की दिए जाता है क्योंकि बहुत फसलता है हम भी चट रहे हैं यह देखिए जारे आज़ बूद्ध के जी हम ब्रैकेश वाला हिस्सा पार कर लिए हमने अब हम उपर जा रहे ह देखिए पूरा ख्लेशरी ग्लेशर है और यहां से दाल दुआ रहे हैं यह देखिए अज़े आधर रास्ता हमने बार कर दिये और भी आधर रास्ता रहे हैं अब यह दस मिनट में पूर उपर पहुंच जाएंगे और आपको बीच बीच में देखिए नजारे चड़ते जा रहे हैं यह देखिए यह है नजारा फूरी केदार खाटी का है है अधिकॉप्टर भी शर्व शुरू हो चुखिए है तो थोड़े देखिया टेस्टेंस तो कम है तेकिन एलिवेशन है तो स्लो स्लों आए है कि जाद सांस नो चड़े सांस लेगा होड़ी है यह देखिए जी पहुंच के पसम और यह देखिए तो चड़ाई कुछ जा मतब चड़ाई है ज्यादा होगी लेकिन डिस्टेंस का में तो अगर सिंपल स्मीड में भी आए तो अभी 10-15 मिन में उपर पहुंच जाएगे यह देखिए बस मंदीर आगे तरसन करते हैं और रात तो भी दिखाते हैं फाइनली हम पहुंच गये दस मिन लगे हमको में पहुंच रहे में लेकिन एलिवेशन है थोड़ी लगते 200 में चड़ जाते हूं है इस एक किलोमेटर में तो अच्छी है दोस्तों ज्यादा कह दिया हुआ है पता करना पड़े कि सौ के आसपस तो शुकर में सबड़े के अद़ में मराम करें अध्कष में हुआ है दोस्तों जाए बार चड़के पादें जागां है अब किसा खरी पर्यार्णीद़ जतलें तक है वह सब्द़ाने जिए क्री दोस्तों गर्ष्डावा नड़ा करी पन्नी जोने कि आसे लिए नगे और अत् का भी वी वाएगा आप आपको दिखाते हैं इस नाहीं नीचे पैड है और अभी हम आपको नीचे के दारधाम की बितर्शन कराते हैं तो हम 10 मिनट में यहां चट करा आए अब आप यहां और चट सकते हैं ज़रूर यहां आए बस अराम से और देख कर आए ताकि किसले ना और अगर परशासन रस्ता बंद किये तो पर जरूरी ना है कि अगर सब कुछ सही है तो यहां जरूर है बैरव मंदिर और यह देखिया हम बिल्कुल अभी टॉप पर आए और यहां से वह सामने श्री के दारधाम और यह देखिए अधको अधको अधना सारे कि अगर आप मेरे पिछे देख सकते हैं तो यह पूरा मंदिर का परिसर काफी हाइट पर है मंदिर कि दार्मा थाम चाहिए बहुत शानदार यह जगह और ग्लेशर से ओक आना पड़ता बस ध्यान रखें थोड़ा फिस लेना और तेज में चले सांस न चड़े वाकि ठीक है मंदिर मंदिर काफी आती है मैं को भी प्रेंट कैमरा से भी दिखाते हुए सब कुछ अब हम करने लगने अपने वापस गयातरा शुरूब मैं रव मंदिर से 15 बेजमेट उपर रहें बहुत अच्छी वीडियोस बनाएं आपको जरूर चैनल पर डालके दिखाएंगे तो अब यहां से मुतरेंगे अब हमारी उतराना मंदिर से पूरा का पूरा यह उतर रहे हैं यह मंदिर के हम बिल्कुल पीछे आगए हैं और यह देखिए करने लगे अपनी नीचे के चुड़ान शुरू जैसे यहां से नीचे उतरते हैं फिर हम उतरेंगे गौरिकुंट की तरफ तो भैरव बाबा के द्वार से उतर के आके उतरते हैं और उताते हैं आपको रास्ती के अलग अदबुत नजारें और कैसे रहेगा हमारा नीचे करने का पूरा ट्रेक तो यह दिखो वैसे लोगों टेंट भी लगाएं यहां पर तो काफी संदर रिच्छे में बस ठांड बहुत हो जाती होगी बाग इतर थीक है तो हम करते हैं जी उतराई और चलते हैं नीचे गौरिकुंट की तरफ और मिलते हैं आप से इजह हमारी न रास्ता साफ है तो अराम से उतर पा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है वह बहुंट बहुत रहे हमालीया दबुत नजारें और वो निचे केदारभाम तो बिल्कुलें कुटरत की गोद में बहुत ही अद्बूत अब हम उतर रहे हैं तो ग्लेशित का पार्ट स्टार्ट हो रहा है बस ब्लैका इसका ध्यान रखेंगे और अराम से उतर जाएंगे इसे समय में आपको जल्दी नहीं करनी क्योंकि वर्फ है फिसरन असानी से हो जाती है तो अपना अराम से चलें एक किल करती तेजी करेंगे तो फिसलने गड़ा रहा है कि अ कि अ कि अ कि ट्राइए इसके पाठ आने लगा है और हम बस उतरने लगें यह देखिए वह सामने अगर आप देख रहे होगे तो बहुत हम यहां से बसक्राइब पहुंच जाएंगे हम उतर गया है पूरा और बहरो बा कि अब चलते हैं और अपनी जाय बोले हर महादेख अब चलते हैं और अपनी जाय बोले हर महादेख